Hello guys, welcome back to our YouTube channel car galaxy. So आज की इस वीडियो में हमारे पास है एक और बहुत ज़्यादा अमेजिंग डाइकास्ट मॉडल और ये भी hot wheels की तरफ से आता है। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा बहुत ही ज़्यादा शानदार मॉडल है। और मैं आपको बता दूं यहाँ पे जो hot wheels है वो वापस इंडिया में आ चुका है। यहाँ पे जो उनके डाइकास्ट मॉडल्स हैं वापस से अवेलेबल हो गए हैं। तो जो भी डाइकास्ट मॉडल्स कलेक्टर हैं या स्केल मॉडल कलेक्टर्स हैं वो ज़रूर अपने ये जो स्केल मॉडल डाइकास्ट मॉडल है उनको अपनी कलेक्शन में ऐड कर सकते हैं। हमने और हमारे जो फ्रेंड्स हैं जो कि स्केल मॉडल और डाइकास्ट मॉडल कलेक्टर्स हैं उन्होंने कलेक्ट करना स्टार्ट कर दिया है और यूट्यूब पे वीडियोस भी आने लगी हैं। तो आज की इस वीडियो में हम लोग आपको स्केल मॉडल का एक डिटेल्ड रिव्यू देंगे, अनबॉक्सिंग करेंगे, हमारा फर्स्ट इंप्रेशन इस कार के बारे में क्या है, सब चीज़ें आपको आज इस वीडियो में हम लोग बताएंगे। तो करते हैं आज की इस वीडियो को हम स्टार्ट। सो गाइज यहाँ पे हम लोग सबसे पहले इस डाइकास्ट मॉडल की पैकेजिंग के बारे में यहाँ पे हम लोग बात करेंगे। तो यहाँ पे इसकी जो पैकेजिंग है काफ़ी ज़्यादा शानदार है, काफ़ी कलरफुल पैकेजिंग है। आपको यहाँ पे सबसे पहले hot wheels की एक बड़ी सी बैजिंग देखने को मिल जाएगी जो कि हम लोग बचपन से ये जो बैजिंग है देखते आ रहे हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको हमारा जो डाइकास्ट मॉडल है उसकी पिक्चर आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी, यहाँ पे पिक्चर मेंशन करी गई है। उसके बाद यहाँ पे आपको हमारा जो ये डाइकास्ट मॉडल है वो देखने को मिलेगा। नीचे की तरफ यहाँ पे हमारा जो ये डाइकास्ट मॉडल है उसका नाम आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, ग्लोरी चेजर यहाँ पे इस जो कार है इसका नाम है। और ये अब मैं आपको बता दूं hot wheels के जो मॉडल्स होते हैं वो लाइसेंस मॉडल होते हैं, इसलिए यहाँ पे आपको काफ़ी बढ़िया डिटेलिंग देखने को मिल जाएगी। पीछे की तरफ अगर मैं आपको पैकेजिंग दिखाऊं तो पीछे की तरफ यहाँ पे आपको पैकेजिंग में काफ़ी बेसिक डिटेल्स देखने को मिल जाएंगी। आपको यहाँ पे कार का जो प्राइस है वो देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे made in Malaysia, month and year of import April 2023 का है और उसके बाद यहाँ पे और भी काफ़ी सारी बेसिक, बेसिक डिटेल्स आपको देखने को मिल जाएंगी। उसके बाद यहाँ पे इसकी जो पैकेजिंग फ्रंट से काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लग रही है, काफ़ी अमेजिंग है। जैसे माइस्टो और centy toys की पैकेजिंग आती है सेम वैसी ही मिलती जुलती पैकेजिंग आपको यहाँ पे भी देखने को मिल जाएगी। तो अभी हम लोग इस डाइकास्ट मॉडल को अनबॉक्स करते हैं, उसके बाद हम लोग वीडियो को आगे कंटिन्यू करेंगे।
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes.
So guys यहाँ पे हमने हमारा जो ये डाइकास्ट मॉडल है इसको अनबॉक्स कर लिया और पर्सनली मेरे को यहाँ पे जो इसका कलर है ये सबसे ज़्यादा पसंद आ रहा है। यहाँ पे स्पेशली इसका ऑरेंज और ये जो लाइट ब्लू स्काई ब्लू सा कलर है ये बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे बढ़िया लग रहा है। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं आपको इसका एक साइज़ का आइडिया अगर दूँ तो अगर मैं अपने हाथ पे इसको रखूँ तो आपको एक साइज़ का आइडिया मिल रहा होगा कि ये साइज़ में कितना बड़ा है। और वेट वाइज भी लाइट है, काफ़ी हैवी नहीं है। मेटल क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया यूज़ करी गई है, प्लास्टिक क्वालिटी भी काफ़ी ज़्यादा शानदार है। और इसके जो व्हील्स हैं प्रॉपर वर्क करते हैं, आप वॉइस भी सुन सकते हैं।
तो यहाँ पे आवाज़ भी काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे मेरे को ये बढ़िया लग रही है। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको फ्रंट प्रोफाइल से कुछ ऐसी यहाँ पे लुक देखने को मिल जाएगी। आपको यहाँ पे दो हेडलाइट्स देखने को मिलेगी जो कि पेंटेड नहीं है। यहाँ पे एक ग्लास की हेडलाइट्स हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे बढ़िया लग रही है। यहाँ पे एट नंबर की आपको एक बड़ी सी बैजिंग देखने को मिल जाएगी, जैसे कि हमें स्पोर्ट्स कार में देखने को मिलती हैं। यहाँ पे आपको इंजन देखने को मिल जाएगा जो कि बाहर निकला हुआ है बोनट में से। अगर मैं आपको दिखाऊं तो यहाँ पे ये भी काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे बढ़िया लग रहा है। उसके बाद नीचे आपको गल्फ़ की जो बैजिंग है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी, जो कि हम लोग काफ़ी टाइम से ये जो ब्रांड है इसको देखते आ रहे हैं। गल्फ़ जो ऑयल्स वगैरह होते हैं वो भी यहाँ पे आपको इसकी बैजिंग देखने को मिल जाएगी। और बाकी सामने की तरफ से आपको यहाँ पे क्रोम कलर की ग्रिल देखने को मिलेगी, जो कि फ्रंट प्रोफाइल से और भी ज़्यादा यहाँ पे बढ़िया लग रही है। इसके बम्पर वगैरह हर एक चीज़ आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। अब अगर हम साइड प्रोफाइल से बात करें तो साइड प्रोफाइल से हमारी जो कार है कुछ आपको यहाँ पे ऐसी देखने को मिलेगी। आपको एट नंबर की अगेन बैजिंग देखने को मिल जाएगी। उसके बाद गल्फ का लोगो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। hot wheels का भी लोगो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, जो कि काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे मेरे को बढ़िया लग रहा है। उसके बाद फायर स्टोन का भी आपको यहाँ पे जो बैजिंग है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। उसके बाद नीचे की तरफ यहाँ पे आपको ऑरेंज कलर के जो ग्राफिक्स हैं वो देखने को मिलेंगे, जो कि बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे बढ़िया लग रहे हैं। यहाँ पे इसके व्हील्स गोल्डन कॉपर कलर में यहाँ पे दिए गए हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे इस कार का जो लुक है इनहेंस कर रहे हैं। काफ़ी बढ़िया यहाँ पे लग रही है। पीछे की तरफ से अगर मैं बात करूँ तो पीछे की तरफ यहाँ पे आपको सिंपली आपको यहाँ पे जो ग्रिल है क्रोम कलर की आपको दिख रही होगी। एक बारी मैं फोकस ले लेता हूँ तो आपको यहाँ पे दिख रही होगी ग्रिल आपको यहाँ पे दिख रही होगी क्रोम कलर की, आपको सिंपली यही देखने को मिलेगी। टेल लाइट वगैरह यहाँ पे मेंशन नहीं करी गई है, एग्जॉस्ट वगैरह सिर्फ लगाए गए हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको इंटीरियर इसका ओपन देखने को मिलता है, तो एक बारी मैं आपको दिखा देता हूँ, जो कि बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे ज़बरदस्त लग रहा है। क्रोम कलर का आपको इंटीरियर देखने को मिलेगा। यहाँ पे सीट्स भी आपको क्रोम कलर में देखने को मिल जाएगी। लेफ्ट हैंड ड्राइव कार है, बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे मेरे को बढ़िया लग रही है। नीचे की तरफ अगर मैं आपको दिखाऊं तो नीचे की तरफ यहाँ पे आपको hot wheels की बैजिंग देखने को मिल जाएगी। उसके बाद ग्लोरी चेजर यहाँ पे जो कार का नाम है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। मेड इन मलेशियन और भी काफ़ी बेसिक डिटेल्स आपको यहाँ पे देखने को मिलती हैं। उसके बाद यहाँ पे हमारा जो कार का जो ये डाइकास्ट मॉडल है ये बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे बढ़िया लग रहा है, काफ़ी शानदार लग रहा है। इसका जो कलर है स्पेशली मेरे को बहुत ज़्यादा पसंद आया और hot wheels अपनी कार्स में काफ़ी अमेजिंग कलर्स यहाँ पे यूज़ करता है। ओवरऑल ये जो डाइकास्ट मॉडल है बहुत ही ज़्यादा मेरे को यहाँ पे ये शानदार लगा। सो ये थी आज की वीडियो। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक कर देना, चैनल को आप सब्सक्राइब कर लेना। अभी ऐसी और बहुत सारी videos, review videos, theme videos हम अपने इस चैनल पे लाने वाले हैं। तो मिलते हैं एक और नई वीडियो में। Till then take care, bye bye.